Good morning class 4, today we will understand math chapter 2, word problem की कुशिन आज हम समझेंगे, कुशिन फ़र्द देखने हैं इसमें, रिया ज मदर इस 1 मीटर 52 सेंटी मीटर टॉल, बट रिया इस 1 मीटर 65 सेंटी मीटर टॉल, तो रिया की मदर की हाइट कितनी है, 1 मीटर 52 सेंटी मीटर और रिया की हाइट कितनी है, 1 मीट 65 सेंटी मीटर, तो बताना है, अब रिया की हाइट अपनी मदर से कितनी जादा है, आंसर देखेंगे, रिया ज मदर हाइट, रिया की मदर की हाइट लिखेंगे सबसे पहले हम, 1 मीटर 52 सेंटी मीटर, फिल लिखेंगे रिया की हाइट, 1 मीटर 65 सेंटी मीटर, अब हम फाइ उसमें से हम रिया की मदर की height minus कर देंगे. तो minus करने के बाद कितना है? 13 cm. तो हमें पता चल गया, रिया जो है 13 cm tall है अपनी मदर से. तो हम यहाँ पर लिखेंगे, so Ria is taller than her mother by 13 cm. Question second देखेंगे, Megha traveled 4 km by bus and 1 km 125 m on feet and reached a shopping center. How much distance did she travel in all? तो Megha जो है, वो 4 km bus से travel करती है और 1 km 125 m foot से travel करती है, यनि कि पैदल जाती है. तो अब बताना है, shopping center वो reach कर गया, अब हमें बताना है कि उसने total कितना distance travel किया? तो आंसर देखेंगे, Megha travel by bus, Megha ने bus से कितना travel किया? 4 km, और foot से कितना, यनि पैदल कितना उसने travel किया? 1 km 125 m, तो total distance कितना travel किया है Megha ने? हम दोनों को plus करेंगे. दोनों distance उसने जो bus से और foot से उसने travel किया, उन दोनों को plus करेंगे, तो आंसर आएगा, 5 km 125 m, ओके students, आप यह अपनी notebook में करेंगे, thank you.